नमस्कार नित्रो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्तान में आने वाली नई व्याक्याता बरती को लेकर जिसकी गोशना आपको पता है शिक्षा मंत्री जी ने और मुख्य मंत्री जी ने गोशना की थी जब राजस्तान में आंदोलन हुआ था कि सितंबर में एक कर दी है और इसी से जुड़ा हुआ आज का अपडेट मैं आपको देना चाहूंगा यह देखिए फर्स ग्रेट बर्ती की आंसर की जारी अब परिणाम पर नजर आपको बता है कि जो पुरानी वेकेंसी चल रही है उसकी आंसर की जारी कर दी गई है अब पुछ समय बाद उस आंसर की और परिणाम पर है इस बर्ती के तरद पांच हजार युगाओं को नोकरी मिलनी है इदर सिक्षा विभाग ने नई फर्स ग्रेट सिक्षक बर्ती की अबेरतना बिजवाने की तैयारी शुरू कर दी है साप साप न्यूज मेंशन है कि नई फर्स ग्रेट सिक्षक में नई बर्ती के लिए आवेदन मांगने की गोशना की थी इस बारे में आप सबी को जानकरी होगी अब देखिए जो न्यूज आ रही है सामने कि जो पदों की संक्या है वो इस बार कितनी रहने वाली है तो देखिए तीन हजार पदों की गोशना की थी गोवर्मेंट ने और जो अपडेट सामने आ रहा है इन पदों की संक्या को बढ़ा के 5000 भी किया जा सकता है तो 3000 पर तो आनी है बढ़ा कर 5000 भी किया जा सकता है अब आपके मन में सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि इसका एक्जाम कब तक होना संबावी थे तो मैं आपको बताना चाहूँगा जैसे सरकार ने सितंबर की एक्जाम की तीती प्रस्तावित कर रखी थी सितंबर में किसी भी आलत में एक्जाम नहीं होगा और गॉर्मेंट ने इसको क्लियर भी कर दिया है कि जब तक पूरानी फर्स गेड व्याक्याता भर्दी का काम पूरा नहीं होगा तब तक इस बर्दी का एक्जाम नहीं होगा उसी के बाद इसकी प्रिकरिया शुरू होगी तो आप मान के चलिए कि जो नई वेकंसी आने वाली है उसका एक्जाम 2021 में ही होगा उससे पहले होने की कोई संभावना नहीं है तो ये सवाल आपका नहीं होना चाहिए कि रीट की तयारी करें या फर्स गेट की तयारी करें और रीट का एक्जाम जो होगा दो अगस्त को होगा और दो अगस्त को आप टार्गेट मान कर ही अपनी तयारी करें इन बातों से आपको कोई मतलम नहीं होना चाहिए कि अभी तक pattern fix नहीं हुआ है, syllabus जारी नहीं हुआ है ठीके सर, और जल्द ही इसको confirm कर दिया जाएगा और जो बाते जो सामने आ रही है उसके अनुसार आपके दो paper होंगे इस बार REIT में, एक subject का होगा और graduation का जो वेटेज है वो समाप्ट कर दिया जाएगा और level first में भी B8 वाली विद्यारतियों को इस बार शामिल किया जाएगा लेकिन अभी तक government की तरफ से ऐसा कोई update नहीं आया है लेकिन इस बार इस बरती में ये प्रक्रिया अपनाए जाने की पूरी सम्मावना है सर तो government के update का हम इंतजार करेंगे और इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप अपनी तैयारी को और बहतर बनाना चाहते हैं रीट और फस्गेड के लिए तो आप unacademy पर free test दे सकते हैं रोजाना unacademy के platform पर रोजाना free classes चलती हैं मेरी सर जहां पर आप free में live test दे सकते हैं और अपनी rank भी देख पाएंगे आप पूरा test होने के बाद लगवग 50-100 प्रशनों का topic wise रोजाना test होता है अगर आप उस test को देना चाहते हैं बिल्कुल free है निशुलक है तो इस वीडियो की description में आपको एक whatsapp group का link मिलेगा सर उससे whatsapp group को join कर लीजिए आप वहाँ पर आपको भरतियों से जुड़े होए update भी मिलते रहेंगे और free test आप unacademy के माध्यम से कैसे दे सकते हैं कई संख्या में लगवग 400-500 student class में रहते हैं रोज और सब मिलके test देते हैं और अंत में rank बताई जाती है तो इस वीडियो के description में आपको link मिलेगा उसको आप follow कर सकते हैं और free test दे सकते हैं special classes आप ले सकते हैं coronavirus को लेकर 20,000 classes चलाई जारी है unacademy पर और अगर आप अपनी तयारी एक system से करना चाते हैं unacademy पर unacademy पर आप plus subscription ले सकते हैं इसके लिए ये referral code आप use करें राजस्तान जी के store इससे आपको 10% का discount मिलेगा ठीके और subscription को लेकर कोई जानकारी आपको चाहिए तो ये contact number दिया गया है इस पर आप बात कर सकते हैं पूरी जानकारी आपको clear कर दी जाएगी सर्थ ठीके सर्थ और free test आप दे सकते हैं उसके लिए आपका कोई चार्ज नहीं है आप बस WhatsApp ग्रूप को जोइन कर लीजिए ग्रूप में सारी detail आपको मिल जाएगी जो की description में link है तो वहाँ पे ग्रूप जोइन कर सकते हैं आप ठीके धन्यवाद और तो first grade का मैंने आपको update देई दिया है 2021 में ही इसका exam होगा फिलाल आप read की तैयारी करें और read के exam से आप जैसे ही free होंगे उसके बाद फिर दूसरी vacancy आपके सामने होगी तो दो मोके हैं आपके पास दो अवसर हैं सरकारी नोकरी प्राप्ट करने के अध्यापक बनने के सिक्षक बनने के और कोई भी आपका comment हो तो नीचे आप अपने विचार comment करके आप share कर सकते हैं धन्यवाद